हेलो फ्रेंज विल्कम बेक दो में जेनल में हूं समित आज में एक सिमाई का उखमा बनाने जा रहे हैं आए देखते हैं कैसे बनाते हैं मैंने अब कड़ाई बिठा दिया है और इसमें हम एक कोटोटी में सिमाई ले रहे हूं उसको थोड़ा सा हलका ब्राव मुले तो भूलेंगे बिना ओयल के अब हमारा सिम में भून चुका है अब हम इसको प्लेट में निकाल देते हैं अब हम इसमें 3 टेबल स्पून तेल डालेंगे तेल गरम हो जाए उसमें थोड़ी सी राई डालेंगे उसके साथ साथ हम इसमें एक और कटा हुआ प्यास लिया है मैंने उसको डाल देंगे अब हमारा ओन्यों हो चुका है अब हम उसमें दो चुका है अब हम उसमें दो मीडियम साथ का आलोंगे इस तरह कट किया है, इसे डाव लेते हैं, उसको फोड़ा साब दोल देंगे, और उसको एक मिंटी के लिए धग के पकाएंगे, अब एक मिंटी हो चुका है, लीड उखा के चेक करेंगे, और अब हम एक कमात्र निया है तक के उसको डाल लेंगे, उसके साबसा हम नमक डालेंगे, नमक स्वाक्षी विटासे डालेंगे, उसके साबसा हम अलगी पाउडर दलेंगे, तोड़ा सा मिंटी पाउडर, कलर के लिए, अब रच्चे के बना रहे हैं, तो मिंटी पाउडर को स्टिक कर सकते हैं, इसको बड़ा सा मिंटी कर लेंगे, और इसको और एक मिंटी के लिए फटने देंगे, धटके, अब हम उसको चेक कर लेते हैं, तमाटर भी साथ हो चुका है, अब हम इसमे पानी डाल कि इसको थोड़ा सा इसमें बॉइल आने देंगे बॉइल आने के बाद के सिमाई डालेंगे अब इसको रख देते हैं अब यह बॉइल हो चुका है इसमें हम अभी सेमया डाल देते हैं कि इसको अची तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको एक मिंटी के लिए पत्ने देंगे धब कर अब हम चेक करते हैं लीड हटा के हो गया है यह नहीं यह देखिए हमारा पूरा हो चुका है पानी भी वह सुख गया है अच्छी तरह से आलू भी देखिए बॉल हो चुका है अब यह खाने के लिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है इसका कलर कितना अच्छा आया है और उसका खुस्पी भी बहुत अच्छा है खाने में भी टेस्टी है अब इसको घर में जरू ट्राइ किर जिए बच्चों को लांस बक्स में भी दीजिए और आप सब के साथ खाये आपको यह कैसे लगा मुचे जरूर कमें बक्ष में अचीजिए रॉड़ा इन देट नहीं को लाइक शेयर अन सब्सक्राइब कीजिए लिए को एडिया प्राइब लाइजिए पडला को लुडियो और युजिए अन नोगी उयुट्राइब अच्छे में रहा जुड़ाताब्स करां अच झाल झाल झाल